नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, जैसा कि उनतीस चार का ये आपका नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन में जो UPASIM की वैकेंसी आई थी उसमें जो है एक चीज़ ये हुई है कि इन्होंने दूसरी कट ऑफ जो है, दूसरी लिस्ट बच्चों की वो निकाल दी है, क्योंकि उनका कहना यह है, पहले पूरा का पूरा आप देख लेते हैं कि ये क्या कह रहे हैं इनके नोटिफिकेशन में, उसके बाद यूपीएसआई की बात करेंगे। देखिए, इसमें ये कह रहे हैं कि जो चार बारह से लेके पाँच बारह तक जो है आयोजित कराई गई थी चार पालियों में। उसके बाद कुल चार हज़ार पाँच सौ तिरसठ बच्चे जो है वो आपके अभिलेखों की के आहूत किया गया था। फिर उसके बाद कह रहे हैं कि अभिलेखों की समीक्षा और शारीरिक मानक परीक्षण में अपेक्षित संख्या के अभ्यर्थियों के ना सफल होने के कारण, ठीक है, मतलब आप ये सोच सकते हैं कि चार हज़ार पाँच सौ तिरसठ बच्चे जो हैं वो पास किए थे, वो आ, बुलाया गया था और उसके बाद जो है दोबारा चार हज़ार दो सौ सतासी बच्चों को दोबारा बुलाया जा रहा है। ठीक है, ये कह रहे हैं कि इसमें जो है बच्चों ने DVpst में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फेल हुए हैं, इसलिए इनको बुलाया जा रहा है। कट ऑफ भी दोबारा लगा दी गई है। पहले जनरल कैटेगरी की कट ऑफ कट ऑफ जी शायद थी तीन सौ तेरह, उसके बाद अब देखिए तीन सौ चार जो है वो नंबर पर ये लगाई गई है। ठीक, बहुत सारे बच्चे इसमें जो है चार हज़ार दो सौ सतासी बच्चे जो हैं इसमें आ जाएंगे आराम से। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इसके बाद भी तीसरी कट ऑफ आने के चांसेस क्यों बनते हैं, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। तीसरी जो है आपकी लिस्ट आने के चांसेस बनते हैं। दोस्तों, इतना समझ लेना कि जहाँ तक मैंने सेंटर्स में पता करवाया और जितने भी लड़के मेरे कांटेक्ट में जो UPASIM के हैं, मैं बता रहा हूँ वहाँ पर जितने भी ऑफिसर्स बैठे हुए हैं जो चेक कर रहे हैं, आप विश्वास नहीं करेंगे, सौ में से दस बच्चे पास हो पा रहे हैं जो कि आपका, जिनके पास ओ लेवल का या फिर कंप्यूटर का सर्टिफिकेट हो। ठीक है, सौ में से दस बच्चे, पंद्रह बच्चे ऐसे पास हो पा रहे हैं। कुछ लोग हाइट में निकल जा रहे हैं, कुछ लोग ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट चांस जो चीज़ है वो आपके निकल रहे हैं इसमें, जो आपकी ओ लेवल का जो सर्टिफिकेट है या फिर कंप्यूटर का जो सर्टिफिकेट है उसमें निकल रहे हैं। तो दूसरी आपकी ये आ जाती है कि इसके बाद जो है आप कट ऑफ अगर मान लो इसमें से भी बच्चों ने नहीं, क्योंकि अंधाधुंध सबने भर दिया था उस टाइम पे, अंधाधुंध भर दिया था सबने पेपर, लेकिन वहाँ पर जाकर बहुत सारे मतलब पचास से पचपन बच्चे तो ऐसे जो मेरे कॉन्टैक्ट में हैं उनका DVpst में फेल हो चुके हैं वो। ठीक, आप बात करते हैं यूपीएसआई की। देखिए यूपीएसआई में DVpst में छत्तीस हज़ार बच्चे पास करे गए हैं। उसमें देखिए ज़्यादा बच्चों का फेल होना DVpst में आपका बहुत ही मुश्किल है। ठीक, अब आपकी यूपीएसआई में जो है 2nd लिस्ट कब लग सकती है, अगर आपको ध्यान होगा शायद दो हज़ार अठारह का केस है जो कि ठंडों में दौड़ कराई गई थी सिपाहियों की। तो उसमें क्या हुआ था, उसमें यह हुआ था बच्चे बहुत मात्रा में फेल हो गए थे। सिर्फ एक चांस है जिसमें कि यूपीएसआई की कट ऑफ, यूपीएसआई में सेकंड लिस्ट आ सकती है, वो ये है कि अगर वो 200 बच्चे दौड़ा रहे हैं तो उसमें मात्र 100 बच्चे या मुश्किल से मुश्किल 70-80 बच्चे पास हों, तब सेकंड कट ऑफ लिस्ट या सेकंड कट ऑफ आपकी आ सकती है। ठीक, गर्मी का माहौल टाइम है, इन्होंने सुबह और शाम बुलाया है, लेकिन तब भी दोस्तों सुबह दौड़ना, दौड़ने में कोई इतना वो नहीं है, लेकिन शाम को दौड़ने में बहुत दिक्कत होती है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनके अच्छे स्कोर हैं, जिनकी दौड़ अभी तक कंप्लीट नहीं है। ठीक, मैं मानता हूँ अभी भी जिनका 18 तारीख 19 तारीख में जिसका DVPST होगा वो मान लो, लेकिन चीज़ें ऐसी हैं ना कि भाई डर तो हमेशा बना रहता है। वहाँ पर बच्चे बहुत मात्रा में फेल होंगे, लेकिन अगर मान लीजिए पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार बच्चे फेल हो जाते हैं दौड़ में, तो चांसेस हैं कि आपके सेकंड लिस्ट या सेकंड कट ऑफ आपकी बन सकती है। लेकिन होप कुछ मत क्रिएट मत करना, ठीक है। ये भी किसी को नहीं पता था यूपीएसआईएम में ये काम करेंगे, लेकिन अच्छी चीज़ है ये भाई, वैकेंसी भरना है बहुत अच्छी बात है। अब आप खुद सोच लीजिए ना। अब हाँ, इनका आप देखिए कि इनका जो DVPST है वो एक बीस इक्कीस मई को जा रहा है, तो मतलब इनकी जो आपकी जो टाइपिंग वाइपिंग होगी वो जून में होगी जाके, जून जुलाई में होगी, जून में तो होगी होगी, इतना मान के चलिए। ठीक, उसके बाद आप ये देख लीजिए, ये कह रहे हैं कि चार हज़ार पाँच सौ तिरसठ बच्चे बुलाए थे, उसके बाद दोबारा जो है चार हज़ार दो सौ सतासी बच्चे बुला रहे हैं, तो कितने पास हुए भाई उसमें? ठीक, ये तो सोचने वाली बात है कि पास कितने हुए उसमें, बहुत कम पास हो रहे हैं उसमें। ऐसे यूपीएसआई में अगर दौड़ में बढ़िया तरीके से लड़का, अगर मैं इतना गारंटी देता हूँ, अगर दिन में दौड़ करा दी जाए सुबह सात बजे से लेकर शाम को छः बजे तक, गारंटी से कहता हूँ कि दोबारा कट ऑफ लग जाएगी। क्यों गर्मियों में बच्चे दौड़ ही नहीं पाएंगे, गर्मी देख रहे हो कितनी विकट हो रही है, लू चल रही है। सिर्फ और सिर्फ कोई अनहोनी ना घटे, इस वजह से इन्होंने जो है सुबह और शाम की शिफ्ट कर दी। अदरवाइज 2016 में, 2016 की जो वैकेंसी थी उसमें इन्होंने दिन में दौड़ाया था, बाकायदा सात बजे से पहले शिफ्ट शुरू होती थी, शाम को छः बजे तक। ठीक, तभी तीन से चार दिनों में जो है दौड़ कंप्लीट हो गई थी। ठीक, बाकी कोई भी अपडेट होगा आपको तुरंत बताया जाएगा। धन्यवाद।